ग्रासिम के Paint Plant का आज उद्घाटन होगा और इस पर और जानकारी के साथ हमारे साथ पानीपत से सीधे जुड़े हैं सुमित चतुर्वेदी। सुमित, बताइए क्या अपडेट है वहां से?
आदित्य बिरला ग्रुप ने आज बड़ा कदम रखा है पेंट बिजनेस में ओपस ब्रांड के अंतर्गत, जो आज हम पानीपत में इसकी इसके पहले प्लांट पर हैं। कुमार मंगलम बिड़ला जो चेयरमैन है आदित्य बिरला ग्रुप के, वो इसे आज ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर लॉन्च करेंगे। पानीपत के साथ साथ लुधियाना में और तमिलनाडु में भी ये प्लांट, इनके जो प्लांट है वो लॉन्च किए जाएंगे। आपको थोड़ा दिखाते हैं हम कि कितना बड़ा प्लांट है ये grasim industries का, आदित्य बिरला ग्रुप का। ये पेंट इसका पूरा प्लांट है यहाँ पर, और इसके बाद यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि एक नई एंट्री होगी। अभी तक पेंट का जो बिजनेस मार्केट है सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का है। grasim industry के एंट्री के बाद कुछ इसका कह सकते हैं कि कुछ कंपटीशन ज़्यादा बढ़ेगा इसमें। अभी एशियन पेंट्स है और कंपनियां भी हैं, पर grasim industry के आने के बाद कुछ और इसमें कंपटीशन बढ़ेगा। कंपनी की बात करें तो कंपनी चाहती है कि दूसरा सबसे बड़ा प्रॉफिटेबल ब्रांड बने वो पेंट बिजनेस में, और उसमें दस हज़ार करोड़ का निवेश पहले से ही हो चुका है। लगभग तेरह सौ मिलियन लीटर पर एनएम की कैपेसिटी होगी सब मिला के प्लांट की। और पेंट बिजनेस में आने का मुख्य उद्देश्य ये है कि इसको इंडियन इकोनॉमी की ग्रोथ के साथ साथ काफ़ी बढ़त मिलने की उम्मीद है। हाउसिंग फॉर ऑल जैसे गवर्नमेंट का एक एक महत्वपूर्ण एम और एम्बिशन और प्रोजेक्ट रहा है, उससे भी काफ़ी पेंट बिजनेस को बढ़ावा मिलेगा। यहाँ पे अभी कंपनी मौजूद नहीं थी, अब वो इस बिजनेस में आ रही है, तो उथल पुथल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। ऐसे में इसके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो लग चुके हैं और मार्केट इसका काफ़ी बड़ा हो सकता है, क्योंकि जो कह सकते हैं कि डीलरशिप नेटवर्क है इसका पहले से ही सीमेंट बिजनेस से या पुट्टी बिजनेस से वो काफ़ी बढ़ चुका है, उसके थ्रू ये पेंट्स को बेचा जाएगा, इसलिए बहुत बड़ा उथल पुथल होने की संभावना भी हो सकती है। सो पेंट बिजनेस बहुत बड़ा बिजनेस है। कुछ ही समय में कुमार मंगलम बिड़ला जो है वो इसे लॉन्च करेंगे, आधिकारिक तौर पर लॉन्च करेंगे।